आपका सहयोग और आपका
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। 4 बजे की 4 बड़ी खबरों में आप सभी का स्वागत है। बढ़ते हैं खबर की ओर। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच गुजरात के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में चौथा टेस्ट मैच खेला जा रहा है। इस मैच के लिए ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री एंथोनी एल्बनीज मेहमान के तौर पर दर्शक दीर्घा में मौजूद रहे। पहले दिन का मैच देखने के लिए भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बुलावे पर ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथोनी एल्बनीज मैच के गवाह बने। भारतीय टीम और ऑस्ट्रेलिया के बीच 4 मैचों की टेस्ट सीरीज का आज से आखिरी मैच अहमदाबाद में खेला जा रहा है। मैच देखने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र और ऑस्ट्रेलिया के पीएम एंथनी एल्बनीज भी स्टेडियम में मौजूद रहेंगे। बता दें, इससे पहले दोनों ने प्रधानमंत्री भारत और ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ियों से मुलाकात की है और एक विशेष रथ में सवार होकर स्टेडियम का जायजा भी लिया है। तो वहीं पे भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का चौथा और आखिरी टेस्ट मैच खेला जा रहा है। आज के मैच को देखने के लिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम पहुंचे हुए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा प्रदेश के राज्यपाल आचार्य देवव्रत, मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल, कई लोग वहां पर उपस्थित हैं। बता दें, 2014 से अब तक 18 देशों के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री नई दिल्ली होते हुए अहमदाबाद पहुंचे हैं। बता दें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का चौथा और आखिरी टेस्ट मैच खेला जा रहा है। आज के मैच को देखने के लिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज आज वहां पर पहुंचे हुए थे। प्रधानमंत्री मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज नरेंद्र मोदी स्टेडियम के बाहर उन्होंने एक रथ में सवार होकर पूरे स्टेडियम का जायजा लिया है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा प्रदेश के राज्यपाल आचार्य देवव्रत, मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल, प्रदेश गृहमंत्री हर्ष संघवी, तमाम लोग वहां पर उपस्थित रहे आज। वहीं पर प्रधानमंत्री मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज नरेंद्र मोदी स्टेडियम से पूरे एक रथ से सवार होकर पूरे स्टेडियम का जायजा लिया।
अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में आज गुरुवार यानी कि भारत का ऑस्ट्रेलिया के बीच बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का चौथा मैच खेला गया है। इस सीरीज में भारत 2-1 से खेला जा रहा है। आपको बता दें, इसी बीच ऑस्ट्रेलिया के पीएम एंथनी एल्बनीज भी वहां पर मौजूद थे आज। देखिए, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का चौथा और आखिरी टेस्ट मैच खेला जा रहा है। आज के मैच को देखने के लिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम पहुंचे हुए थे, जहां उन्होंने एक रथ पर सवार होकर पूरे स्टेडियम का जायजा लिया। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि और इस प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावा प्रदेश के राज्यपाल आचार्य देवव्रत, मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल, प्रदेश के गृह मंत्री हर्ष संघवी, बीसीसीआई के अध्यक्ष रोजर बिन्नी, तमाम लोग वहां पर नरेंद्र मोदी स्टेडियम पहुंचे हुए थे। और आपको ये भी बता दें कि आज इस मौके पर मैच से पहले कई सांस्कृतिक कार्यक्रम की प्रस्तुति दी गई है। दोनों के देश के प्रधानमंत्री ने स्टेडियम में कुछ वक्त गुजारा। इस दौरान खिलाड़ियों से मुलाकात भी की। एक दूसरे के कप्तान को उन्होंने कैप पहनाकर वहां पर उन्हें सम्मानित किया। बढ़ते हैं दूसरी खबर की ओर। BJP ने मिशन 2024 के लिए तैयारी तेज कर दी है। वहीं नगर निकाय चुनाव के लिए भी BJP की तैयारी तेज है। बता दें कि भारतीय जनता पार्टी सक्रिय बूथ सशक्त मंडल कार्यक्रम करेगी। यूपी के सभी मंडलों में कार्यक्रम आयोजित करेगी। ये कार्यक्रम निकाय चुनाव से पहले आयोजित की जाएगी। पार्टी नगर निकाय चुनाव और लोकसभा चुनाव के लिए भी महिला वोटरों का जोड़ना चाहती है। बता दें कि BJP का मानना है कि चुनाव छोटा हो या बड़ा, BJP पूरी रणनीति और तैयारी के साथ ही चुनाव लड़ती है। और अभी ओबीसी आरक्षण की वजह से नगर निकाय चुनाव टले हैं, लेकिन उसकी भी तैयारी बूथ के सशक्तिकरण के इस अभियान के साथ होगी। तो वहीं पर BJP 2024 मिशन को लेकर पूरी तरह से सक्रिय नजर आ रही। BJP सक्रिय होते हुए शक्ति बूथ शक्ति मंडल का पूरा कार्यक्रम करेगी। यूपी के सभी मंडलों में कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। वहीं पर BJP का ये भी एक कहना है कि पार्टी नगर निकाय चुनाव और लोकसभा चुनाव के लिए भी महिला वोटर को जोड़ना चाहती है। BJP का मानना है कि चुनाव छोटा हो या बड़ा, BJP पूरी तरीके से रणनीति और चुनाव के साथ लड़ती है।
और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ संवाददाता गौरव जुड़ेंगे। गौरव, देखा जाए 2024 मिशन को लेकर BJP पूरी तरीके से सक्रिय हो चुकी है।
बिल्कुल मयूरी, सक्रियता जरूरी है और BJP 2024 चुनाव को लेकर कोई कोर कसर छोड़ना नहीं चाहती है। उसके तहत वहां पर हमेशा तैयारी का दौर चलता रहता है। निकाय चुनाव भी होने वाले हैं। निकाय चुनाव को लेकर जो आंकड़ा की कमेटी की जो रिपोर्ट थी वो भी 31 मार्च तक उसका समय है, वो भी मुख्यमंत्री के पास सामने पेश की जाएगी। उसके बाद निकाय चुनाव की घोषणा हो सकती है। तो कहीं ना कहीं निकाय चुनाव भी महत्वपूर्ण है और 24 चुनाव भी महत्वपूर्ण है। इसके लेकर BJP लगातार मेहनत कर रही है और रणनीति बना रही है। उसके तहत सभी 18 मंडलों में यहाँ पर तैयारियां होंगी और बूथ स्तर पर यहाँ पर बैठकें होंगी। इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि बूथ स्तर पर अगर मजबूती आप पा जाते हैं तो कहीं ना कहीं इसका लाभ आपको मिलता है कि जो सब में छोटा जो एक केंद्र होता है वोट का, वो तो बूथ होता है। बूथ पर जो प्रक्रिया रहती है वो बड़ी जटिल रहती है। अगर बूथ को आपने साधे तो कहीं ना कहीं इसका लाभ आपको मिलता है, चाहे विधानसभा चुनाव हो, चाहे निकाय चुनाव हो, चाहे लोकसभा चुनाव हो। तो कहीं ना कहीं बूथ स्तर को मजबूत करने के लिए यहाँ पर बैठकों का दौर शुरू होगा और सभी 18 मंडलों में BJP आने वाले समय में कार्यक्रम करने जा रही है।
जी देखिए गौरव, कहा जा रहा है कि पार्टी जो कह रही BJP वो महिला वोटरों को जोड़ने के लिए पूरी प्रयास करेगी, तो किस तरीके से महिला को जोड़ने के लिए वो प्रयास कर रही है?
नहीं, BJP में महिलाओं का एक अपना एक महिला मोर्चा है और उसके तहत यहाँ पर जिम्मेदारियां सब कुछ तय है। अगर हम बात करें महिलाओं को जोड़ने की आधी आबादी, और यहाँ पर केवल महिलाओं को जोड़ने की बात ही नहीं बल्कि लोकसभा चुनाव के दौरान कितनी महिलाओं को हम टिकट देते हैं ये भी महत्वपूर्ण होगा। इसके अलावा निकाय चुनाव आने वाला है, 760 निकायों पर चुनाव होना है। इस दौरान कितने नगर पंचायतों में कितने पार्षद स्तर पर और लगभग लगभग 17 जो मेयर का चुनाव रहेगा उसमें कितने महिलाओं को यहाँ पर वरीयता मिलती है, कहीं ना कहीं वो प्रश्न वो भी रहेगा। तो यहाँ पर तमाम तरह की बैठकें और कार्यक्रम के माध्यम से रणनीति बनाई जा सकेगी कि आधी आबादी को कैसे लुभाया जाए। तो कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि अगर चुनाव परिणामों की बात करें मयूरी, तो महिलाओं की भूमिका हमेशा अलग रहती है और जो महिला वर्ग है वो कहीं वोट देता है तो उसका प्रभाव भी मिलता है, परिणाम भी देखने मिलते हैं। अगर हम बात करें विधानसभा चुनाव 2022 की, तो वहां पर मुस्लिम वर्ग की महिलाओं ने खासा वोट BJP को दिया था। सूत्र बताते हैं कहीं ना कहीं ये जो वोट है ये 3 तलाक कानून को लेकर या जो प्रधानमंत्री राशन योजना उसको लेकर या जिस तरह से महिलाओं को आगे बढ़ाने का प्रयास BJP द्वारा किया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं जो बेहतर पहल उसका जो एक लाभ है वो BJP यहाँ पर लेना चाहेगी। उसका सोचना यह है कि अगर आधी आबादी का हम वोट बैंक अपने आप अपने पाले में करते हैं, कहीं ना कहीं इसका लाभ हमको आने वाले निकाय चुनाव में मिलने की उम्मीद है। इसके अलावा जो 24 के चुनाव है उसमें भी बेहतर हम एक परिणाम ला सकते हैं। कहीं ना कहीं 80 लोकसभा सीटें जीतने का जो BJP सपना देख रही है उसको भी इसी माध्यम से पूरा किया जा सकेगा। ये BJP की सोचना है।
जी देखा जाए तो लोकसभा चुनाव के लिए 80 सीटों को जीतने का लक्ष्य BJP ने पूरा पूरा बना लिया है। वहीं पर बूथ स्तर की तैयारी करें, किस तरीके से ये पूरी तैयारी बनाई जा रही है?
देखिए मयूरी, मैं आपको बता दूं, BJP में तमाम तरह के बैठकें होती है, दौर होता है और अलग अलग तरह की व्यवस्था। अगर बात करें सब में छोटी पद थी तो पन्ना प्रमुख की पर होती है, जो पर एक बूथ स्तर पर भी एक निचला पाटीदार होता है, उसको बोलते हैं पन्ना पर पन्ना प्रमुख की भूमिका रहती है। और मैं आपको बता दूं कि पन्ना प्रमुख की भूमिका के लिए अभी हमने देखा था जो गुजरात के चुनाव हुए थे तो देश के जो गृह मंत्री सहकारिता मंत्री है अमित शाह, वो भी पन्ना प्रमुख थे और एक बूथ पर वो पन्ने का जो उनका प्रभार दिया गया था, तो कहेंगे पन्ना प्रमुख की भूमिका भी यहाँ महत्वपूर्ण। इसके अलावा अगर हम बात करें तो बूथ स्तर पर किस तरह से रणनीति बनानी, रूपरेखा तैयार करनी है, जो बूथ है उसमें कितनी आबादी, कितने वोट बैंक, क्योंकि वो तो जानकारी मिल जाती है, जानकारी के हिसाब से किस तरह काम करना है, प्रत्याशी चयन की बात करें या वहाँ पर कार्यकर्ताओं को उत्साह जगाने की बात करें, यहाँ पर बूथ स्तर पर मजबूती की बात करें, तो तमाम तरह की यहाँ पर कार्यक्रम के माध्यम से BJP की सूचना है कि हम बैठकों का दौर यहाँ चलता रहेगा और निश्चित रूप से मंडलवार यहाँ पर बैठक होगी, बैठक के माध्यम से कार्यक्रम होगा, कार्यक्रम के माध्यम से समीक्षा करते हुए रणनीति बनाई जा सकती है।
ठीक गौरव, देखा जाए तो इस अभियान को चलाने के लिए BJP सोशल मीडिया का कितना उपयोग कर सकती है?
देखिए, सोशल मीडिया BJP हमेशा महत्वपूर्ण करी रही है और इसके माध्यम से BJP सोशल मीडिया के माध्यम से जानकारी भी देगी, कहीं ना कहीं जो कार्यकर्ताओं में है और जो पदाधिकारी हैं उनको भी एक संदेश दे दिया गया होगा। मैं आपको बता दूं, अभी हाल में कुछ दिन पहले बैठक चल रही थी, वहां पर भी कहा जा रहा था कि भूपेंद्र चौधरी की नई टीम यहाँ बनाई जा सकती है, नई टीम में कौन कौन चेहरे शामिल होंगे, कौन कौन नई टीम में से जा सकेगा या किसको यहाँ पर पदोन्नति होगी कौन, क्योंकि यहाँ पर BJP हम देखते हैं हमेशा समय समय पर कार्यकर्ताओं को आगे बढ़ाने का काम भी चलता रहता है और जो वरिष्ठ हो जाते हैं ये जो जिम्मेदारी का निर्वाह बेहतर करते हैं उनको यहाँ पर पदोन्नत भी किया जाता है, उनको बड़ी यानी जो बड़ी जिम्मेदारी भी यहाँ पर दी जा सकती है। तो कहीं ना कहीं मैंने मयूरी यहाँ पर जो जिम्मेदारियां सोशल मीडिया के माध्यम से या जो बैठक के माध्यम से भी नई टीम का ऐलान भी होगा। इसके अलावा कौन क्या काम करेगा, किसकी जिम्मेदारी क्या होगी, बूथ स्तर पर कौन क्या संभालेगा। और मेरा मानना है कि यहाँ पर मंडल बार भी यहाँ पर पदाधिकारी घोषित किए जाएंगे जो कि बूथ स्तर तक मंडल कार्यक्रम की यहाँ पर समीक्षा भी करेंगे और उनको निश्चित रूप से उनका जो कार्यक्रम है वो कैसे आयोजित किए जाएंगे उसकी भी जिम्मेदारी शायद उन्हीं के ऊपर होगी।
देखिए, जिस तरीके से आरक्षण की लिस्ट नगर निगम चुनाव को लेकर पूरी हो चुकी है, क्या कुछ तैयारी बना रही है इसको लेकर?
जी नंदिनी,
गौरव, देखा जाए तो नगर निगम चुनाव को लेकर आरक्षण की लिस्ट तैयार हो चुकी है, क्या कुछ तैयारी है BJP की इसको लेकर?
देखिए आज की लिस्ट अभी तैयार हुई, कमेटी ने लिस्ट अभी घोषित नहीं की है, ना ही उसको अभी मुख्यमंत्री के पास गया ही है। वो लिस्ट जाएगी, 31 मार्च तक का समय है, वो लिस्ट जाने के बाद फिर उस पर चर्चा होगी, उसके बाद वो जो लिस्ट है वो चुनाव आयोग भेजी है, चुनाव आयोग उस पर नकाय चुनाव की घोषणा करेगा। उम्मीद रह सकती है कि कम से कम अप्रैल लास्ट में या मई शुरुआत में चुनाव हो सकते हैं। महत्वपूर्ण चुनाव है। इसके बाद अगर हम बात करें तो कई राज्यों में चुनाव भी होने हैं और अगर जम्मू कश्मीर में चुनाव होते हैं तो निश्चित रूप से जो साल रहेगा ये चुनावी साल रहने वाला है। और उसके बाद 24 चुनाव भी बहुत महत्वपूर्ण है और यहाँ पर BJP को हैट्रिक बनाने की उम्मीद रहेगी। तो वहाँ पर विपक्षी एकता के रूप में यहाँ पर BJP का जो साम्राज्य है, जो लगातार जो परंपरा चल रही BJP की सत्ता की, उसको यहाँ पर खत्म करने का प्रयास करते नजर आए।
गौरव, देखा जाए तो कहीं ना कहीं भूपेंद्र चौधरी और धर्मपाल की पहली परीक्षा होगी निकाय चुनाव को लेकर, क्या लगता है कितना खरा उतरेंगे?
जी बिल्कुल, देखिए अगर हम बात करें धर्मपाल सिंह, अभी उनको जिम्मेदारी मिली है, भूपेंद्र चौधरी अभी जिम्मेदारी मिली है। अगर हम भूपेंद्र चौधरी की जिम्मेदारी की बात करें तो उनको जिम्मेदारी तमाम तरह को, क्योंकि तमाम कयासों को अलग करके यहाँ पर भूपेंद्र चौधरी को जिम्मेदारी दी गई थी। केशव प्रसाद मौर्य का भी नाम यहाँ चल रहा था, स्वतंत्र सिंह को दोबारा जिम्मेदारी मिल रही थी, लक्ष्मीकांत वाजपेयी की जिम्मेदारी की बात यहाँ चल रही थी, उसको तमाम कयासों को अलग करते हुए यहाँ पर भूपेंद्र चौधरी को जगह दी गई थी। कहीं ना कहीं भूपेंद्र चौधरी पे भरोसा दिखाया है, विश्वसनीय नेता है BJP के। उसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण बात है, जाट बिरादरी से आए हैं। अभी हाल में ही पश्चिम में जिस तरह से BJP को बहुत ज्यादा फायदा नहीं हुआ है, नुकसान उठाना पड़ा है, तो पश्चिम की जाट बिरादरी को एकजुट करने के लिए, इसके अलावा अगर हम बात करें तो पश्चिम और राजस्थान में चुनाव होने वाले हैं। राजस्थान में खासा खासा जाट समुदाय है, तो वहां पर BJP को यहाँ पर एक संदेश देने के लिए और हरियाणा में भी एक अलग संदेश देने के लिए कुल मिला के जो क्षेत्र है, क्षेत्रीय समीकरण को साधने के लिए यहाँ पर भूपेंद्र चौधरी को जिम्मेदारी दी गई है। और फिलहाल भूपेंद्र चौधरी यहाँ पर जिम्मेदारी को बेहतर तरीके से निभा रहे हैं। अगर हम बात करें धर्मपाल सिंह की, तो धर्मपाल सिंह अभी हाल में ही यहाँ पर संगठन मंत्री बन के आए। इससे पहले सुनील बंसल ने पद को संभाल रहे थे। सुनील बंसल ने तमाम, अगर हम बात करें 14 चुनाव की बात करें, 17 चुनाव की बात करें, 19 चुनाव की बात करें या 22 चुनाव की बात करें, यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी को लगातार जीत दिलाने का काम किया था। अब उनको राष्ट्रीय कार्यकारिणी में वहां पर जगह दी गई, तो कहीं ना कहीं धर्मपाल सिंह पर यहाँ पर एक दबाव जरूर रहेगा कि सुनील बंसल वाला जो प्रदर्शन था उसको दोहराया जाए और कहीं ना कहीं यहाँ पर बेहतर करने के प्रयास में यहाँ पर एक बात और रहेगी कि चूंकि धर्मपाल सिंह पुराने आदमी और कहीं ना कहीं वो भी बेहतर प्रदर्शन करने की जो है वो उनके ऊपर मानता है और आने वाले समय में किस तरह से यहाँ पर वैचारिक रूपरेखा बनाई जाएगी, किस तरह रणनीति बनाई जाएगी, कहीं ना कहीं भूपेंद्र चौधरी और धर्मपाल सिंह को अपने आप को साबित करने के लिए बेहतर मौका नजर आ रहा है।
तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका गौरव। तो बूथ स्तर पर अब आगे काम करना चाहेगी, यूपी के सभी मंडलों के कार्यक्रम में आयोजित करेगी। सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव का मिशन 2024 शुरू हो गया है। अखिलेश जल्द ही राज्य के सभी लोकसभा और विधानसभा क्षेत्रों का दौरा करने वाले हैं। वहीं लेकिन इससे पहले पार्टी के प्रदेश और जिला इकाइयों का पुनर्गठन किया जाना है। इसकी कवायद भी शुरू हो गई है। मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद पहली बार हो रहे इस राष्ट्रीय कार्यकारिणी में समाजवादी पार्टी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के बाद मुलायम सिंह को सबसे बड़ा नेता के तौर पर आगे रखेगी। इसलिए डॉक्टर लोहिया, मुलायम, अंबेडकर और चौधरी चरण सिंह के पोस्टरों के साथ राष्ट्रीय कार्यकारिणी का आगाज करेगी। सपा प्रमुख अखिलेश यादव राष्ट्रीय कार्यकारिणी की 3 दिवसीय बैठक कोलकाता में करने जा रहे हैं, जहां पर 2024 के लोकसभा चुनाव की रूपरेखा तैयार होगी। वहीं चुनावी रणनीति के तहत समाजवादी पार्टी लोहिया, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, चौधरी चरण सिंह और मुलायम सिंह यादव के सिद्धांतों को आगे रखते हुए अखिलेश यादव इसी बहाने नई सोशल इंजीनियरिंग को अमली जामा पहनाने की कवायद करेंगे।
और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़ेंगे। गौरव, देखा जाए तो समाजवादी पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक 3 दिवसीय कोलकाता में शुरू होगी।
जी बिल्कुल नंदिनी, यहाँ पर बैठक शुरू होगी और समाजवादी पार्टी भी यहाँ पर BJP के फलसफे पे चलने जा रही है। कहीं ना कहीं यहाँ भी बैठकों का दौर शुरू हो चुका है और समाजवादी पार्टी जानती है कि उत्तर प्रदेश में BJP को यहाँ पर चुनौती देने उसके लिए BJP जैसी मानसिकता और BJP जैसी रणनीति बनानी पड़ेगी। इसके तहत यहाँ पर भी अब चुनावी मोड को लेकर यहाँ तैयारी का दौर शुरू हो चुका है और यहाँ पर 17 से 19 तारीख तक यहाँ पर समाजवादी पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक कलकत्ता में होने वाली है, कलकत्ता में हो रही है। इसके लिए यहाँ पर तैयारी हो रही है। आज अखिलेश यादव सपा प्रमुख है, उन्होंने आज सपा प्रदेश कार्यालय में वहाँ बैठक की है। वहाँ प्रदेश पदाधिकारी के साथ यहाँ पर बैठक करते हुए एक रणनीति बनाई है, एक योजना बनाई, किस तरह की बैठकों को अंजाम दिया जाएगा और कौन कौन से महत्वपूर्ण मसौदे उस बैठक में रखे जाएंगे।
जी, अखिलेश यादव कहीं ना कहीं देखा जाए तो कांग्रेस से किनारा कसते हुए नजर आ रहे हैं, तो क्या लगता है कि 2024 में वो किस किस पार्टी के साथ गठबंधन कर सकते हैं?
देखिए नंदिनी, कौन गठबंधन किससे करेगा अभी कुछ स्पष्ट नहीं है। तो समय समय पर मायावती का बयान भी आता रहता है, अगर बात करें ममता बनर्जी का बयान भी आता रहता है, अखिलेश यादव का बयान आता रहता है, कांग्रेस का बयान भी आते रहते हैं। फिलहाल अभी कोई पत्ते खुलने वाले नहीं है, कौन किसके साथ जाने वाला है। देखिए राजनीति देश की बात करें, उत्तर प्रदेश की बात करें, यहाँ बदलाव होता रहता है, कौन कब किसके साथ जाएगा किसी को नहीं पता है। अपने राजनीतिक फायदे के लिए यहाँ पर समय समय पर लोग जुड़ते रहते हैं। दल बदलने की परंपरा हमारे देश में आज ही बड़ी वर्षों चली आ रही है, तो यहाँ पर कोई कहना अलग बात नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह है कि आने वाले समय में विपक्ष किस तरह जुड़ता है, आने वाले समय में किस तरह यहाँ पर BJP चुनौती देता है, उसकी यहाँ पर बरकरार रखने का प्रयास किया जा रहा है। और अखिलेश यादव यहाँ पर एक बड़ी बैठक वहाँ पर करने जा रहे हैं, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होगी। अभी हाल में ही उनको राष्ट्रीय अधिवेशन में उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष चुना गया था, उसके बाद जो प्रादेशिक अधिवेशन था उसमें भूपेंद्र जो आपके नरसोत्तम पटेल है उनको यहाँ पर प्रदेश अध्यक्ष चुना गया था। उसके बाद लगातार बैठकों का दौर जारी है और फिलहाल अखिलेश यादव एक परिपक्व नेता के रूप में अपनी पार्टी को यहाँ पर विस्तार करने को लेकर, संगठन बढ़ाने को लेकर, मजबूती को लेकर, कार्य योजनाओं को लेकर यहाँ पर सजग है। और इस समय तमाम तरह की बैठकें और अधिवेशनों में तमाम तरह की चर्चाएं भी होंगी। इसके अलावा राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक है, 24 के चुनाव किस तरह लड़ा जाना है, गठबंधन के साथ जाएंगे कि नहीं जाएंगे, क्या शर्तें रहेंगी, निकाय चुनाव में किस तरह रणनीति बनानी है, तमाम महत्वपूर्ण मसलों पर यहाँ पर चर्चा होने वाली है।
ठीक है, कोलकाता में 3 दिवसीय जो है राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक की जा रही है।
जी बिल्कुल, यहाँ राष्ट्रीय कार्यकारिणी बैठक हो रही है। अगर बात करें तो अखिलेश यादव के बंगाल की, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से जो उनके रिश्ते हैं वो जग जाहिर है और निश्चित रूप से एक जो लगाव है उनका आपस में हमेशा देखते हैं कि कभी भी मंच होता है या कभी भी कोई कार्यक्रम होता है तो वो हमेशा उनसे जानकारी लेते रहते हैं, उनसे जुड़े रहते हैं, उनसे बातचीत करते रहते हैं, समय से सलाह लेते रहते हैं, मार्गदर्शन लेते रहते हैं। कहीं ना कहीं जो विपक्ष की एक विपक्ष की एकता की जो भूमिका है वो हमें नजर आती है। उन्होंने पार्टी यहाँ पर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के साथ एकजुट रूप से यहाँ चुनाव लड़ सकती है 2024 में। अब आने वाले समय में किस तरह से यहाँ पर महत्वपूर्ण भूमिका नजर आएगी, किस तरह जुड़ाव होगा, किन किन शर्तों में जुड़ाव होगा और विपक्ष को एक करने के लिए ममता बनर्जी, अखिलेश यादव किस तरह से यहाँ पर बैठक बनाएंगे, रणनीति करेंगे और आने वाले समय में किस तरह से विपक्ष को एकजुट किया जाएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ भी है, क्योंकि यहाँ पर विपक्षी एकता जब तक एक नहीं होगी फिलहाल BJP के लिए चुनौती साबित नहीं होने वाली है।
तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका गौरव। आपको बता दें कि बॉलीवुड से एक दुखद खबर सामने आई। जाने माने अभिनेता और निर्देशक सतीश कौशिक का गुरुवार तड़के निधन हो गया। उन्होंने 66 साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कहा है। अभिनेता अनुपम खेर ने ट्वीट कर उनके निधन की जानकारी दी। उन्होंने सतीश कौशिक को श्रद्धांजलि दी है। बता दें, सतीश कौशिक महामारी के दौरान कोविड से संक्रमित हुए थे। अनुपम खेर ने ट्वीट कर कहा कि जानता हूं मृत्यु की इस दुनिया अंतिम सच है, पर ये बात मैं जीते जी कभी अपने जिगरी दोस्त सतीश कौशिक के बारे में लिखूंगा, ये मैंने कभी नहीं, सपने में भी नहीं सोचा था। 45 साल की दोस्ती पर ऐसे अचानक पूर्ण विराम, ओम शांति। फिलहाल उनका पार्थिव शरीर दिल्ली के दीनदयाल अस्पताल की मोर्चरी में है। पोस्टमार्टम के बाद उनकी बॉडी परिजनों को सौंप दी जाएगी। निधन से एक दिन पहले ही उन्होंने होली के जश्न को लेकर ट्वीट भी किया था। होली के मनाने के बाद वह दिल्ली में एक रोड ट्रिप पर थे, जहां कार में ही उन्हें हार्ट अटैक आया था। गंभीर हालत में उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन उनकी जान नहीं बच सकी। तो वही बॉलीवुड से एक बड़ी दुखद खबर सामने आई है, जहां पर सतीश कौशिक की 67 साल की उम्र में अंतिम सांस लिया उन्होंने। आपको बता दें कि सुबह ही आज सतीश कौशिक का निधन हो गया है। 66 साल की उम्र में उन्होंने अंतिम सांस ली है। ये जानकारी अनुपम खेर ने अब ट्वीट कर जानकारी दी थी। इस खबर को सुनने के बाद पूरे बॉलीवुड शोक की लहर में डूबा हुआ है। आपको बता दें, इसके बाद कई दिग्गजों ने ट्वीट कर उनको श्रद्धांजलि अर्पित किया गया है। आपको बता दें कि अनुपम खेर ने ट्वीट कर जानकारी दी थी। तो इस खबर को सुनने के बाद बॉलीवुड शोक की लहर में डूबा हुआ है। आपको बता दें कि कहीं ना कहीं हार्ट अटैक जो है एक मौत की सामने आ रही है। आपको बता दें कि ये खबर सुबह मिली और अनुपम खेर ने ट्वीट कर इसको जानकारी दी थी। बॉलीवुड पूरा गम में डूबा हुआ है। आपको बता दें।
आज के लिए 4 बजे की 4 बड़ी खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।